Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, GMR power and urban infra की ओर से मार्च क्वार्टर की फिनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में कवर करेंगे जो कि गाइस स्टैंडअलोन और कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का, जो कि हम लोग कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस हम लोग यहाँ पे पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट कवर करेंगे। नंबर्स की बात करें करोड़ में दिए गए हैं। इनकम है इस बार का अगर देखा जाए तो गाइस कंपनी का इनकम जनरेट किया है अराउंड 1769 करोड़ का इनकम है। पिछले क्वार्टर में 1209 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 1588.9 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 1195.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 806.6 करोड़ का, मार्च 23 क्वार्टर में 1356 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है लेकिन ईयर ऑन ईयर में बहुत कम है, इसके कारण प्रॉफिट में रिकवर किया और बहुत अच्छी ग्रोथ है प्रॉफिट और ऑपरेटिंग प्रॉफिट है गाइस। यहाँ पे हम देखेंगे तो कंपनी को 573 करोड़ का एबिटडा है, quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया, लेकिन फिनांस कॉस्ट और डेप्रिसिएशन बहुत ज़्यादा पे करने के कारण लॉस है, 76 करोड़ का लॉस है और ट्वेंटी सॉरी यहाँ पे लॉसेज जो है सेवेंटी सेवन यहाँ पे 333 करोड़ का एक्सेप्शनल आइटम्स में गेन भी हुआ था और इसलिए गाइस लॉसेस रिकवर किया और 179 करोड़ का प्रॉफिट है। पिछले क्वार्टर में 44.8 करोड़ का प्रॉफिट है और मार्च 23 क्वार्टर में 466 करोड़ का लॉस है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है और नेट प्रॉफिट कंपनी का है इस बार का अगर देखा जाए तो कंपनी का प्रॉफिट है 170 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 43 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 470.9 करोड़ का लॉस है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। EPS two point six nine rupees का quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड का रिजल्ट अगर देखा जाए तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया। फाइनेंशियल ईयर एंडेड में इनकम है 4834.6 करोड़ का, 23 में 5878 करोड़ का इनकम में डाउन है। एक्सपेंसेस 3428.5 करोड़ का, 23 में 5088.7 करोड़ का एक्सपेंस में भी डाउन देखने को मिला है। और लॉसेस है यहाँ पे गाइस देखा जाए तो 77 करोड़ का लॉस है और 23 में 1263 करोड़ का प्रॉफिट है। बहुत बुरी तरह से फॉल देखने को मिला है। आफ्टर टैक्स 127 करोड़ का लॉस है और 23 में 1139 करोड़ का प्रॉफिट है, जो कि बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिल रही है। ईपीएस कंपनी का है इस बार का जीरो पॉइंट सॉरी यहाँ पे ईपीएस जो है वन पॉइंट फोर फोर रुपीज़ का माइनस में, जो कि जो कि बहुत ज़्यादा डाउन देखने को मिला ट्वेंटी थ्री में। मतलब इस कंपनी का जो फाइनेंशियल ईयर एंडेड है ना बहुत वीक रिजल्ट पेश किया, लेकिन वही क्वार्टर एंडेड में उतना ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया है। अगर हम बात करें इस कंपनी का सेगमेंट वाइज तो पावर, रोड्स, ईपीसी, अदर्स इन चारों से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। क्वार्टर एंडेड में इंक्रीज किया, फाइनेंशियल ईयर एंडेड में डाउन देखने को मिला है। वहीं अगर हम इसके स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेगा इस तो कंपनी का जो इनकम है इस बार का अगर देखा जाए तो अराउंड 157.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 177.8.4 करोड़ का, मार्च 23 क्वार्टर में 306.8 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज डाउन है, ईयर ऑन ईयर में बहुत बुरी तरह से गिरावट आई है। एक्सपेंसेस 66 3.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 83.4 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 246.8 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में ईयर ऑन ईयर में दोनों के एक्सपेंसेस बहुत बुरी तरह से गिरावट है।
और एक ऑपरेटिंग प्रॉफिट 369 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 308 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 356 करोड़ का लॉस है। Quarter on quarter year on year दोनों में वापस से रिकवर किया, क्योंकि एक कंपनी को जो है एक्सेप्शनल आइटम्स में इस बार प्रॉफिट हुआ 401 करोड़। तो ये कहाँ पे हुआ मैं आपको आगे बताऊंगा। ईपीएस 6.1 रुपीज़ का quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया। तो गाइस सिर्फ स्टैंडअलोन का इनकम में डाउन है बट प्रॉफिट इंक्रीज किया है, लेकिन गाइस कंसोलिडेटेड में कंपनी का प्रॉफिट इनकम दोनों में इंक्रीज करता हुआ देखने को मिल रही है। अब बात करते हैं एक्सेप्शनल आइटम्स के बारे में। तो यहाँ पे गाइस हम लोग चलते हैं इसके एक्सेप्शनल आइटम्स के बारे में, जो कि पॉइंट नंबर सिक्स यहाँ पे बताया गया है इसके एक्सेप्शनल आइटम्स के बारे में, जो कि यहाँ पे कहाँ पे कंपनी को गेन हुआ है, जो कि आप इसको पढ़ सकते हैं। अगर मैं इसको पढ़ना शुरू करूँगा तो बहुत लंबा वीडियो बन जाएगा, इसलिए मैं इसको तो यहाँ पे इसलिए गाइस मैं थोड़ा सा इसको मैं कवर नहीं करूँगा। यहाँ पे देख सकते हैं जो कि रिवर्सल या क्रिएशन किया गया प्रोविजन का इंपेयरमेंट के लिए, जो कि कैरी इन्वेस्टमेंट्स के या फिर लोन्स एडवांटेज में का जो सो रिसीवेबल्स में मतलब कि कैरी करने के लिए जो सो इंपेयरमेंट प्रॉफिट हुआ इस बार का, एमोर्टाइज्ड कॉस्ट और राइट बैक ऑफ लाइबिलिटी का। और इसको गाइस क्या है तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं सिक्स नंबर पॉइंट। तो गाइस ये बहुत ही अच्छी रिजल्ट पेश किया। अगर हम इसके शेयर की बात करेंगे तो कंपनी का जो शेयर है 68.4 रुपीज़ पे क्लोज किया और 1.33% का प्रॉफिट दिया। और गाइस कंपनी का रिजल्ट मार्केट क्लोज होने के बाद आया, इसलिए वैसा कोई मूवमेंट आज देखने को नहीं मिला। अगर वन मंथ की बात करें 25.6% का प्रॉफिट है, सिक्स मंथ में 70% का प्रॉफिट है। गाइस कंपनी कुछ टाइम पहले एक बहुत बड़ा सपोर्ट लिया, लेकिन वापस से कंपनी बहुत ही स्ट्रॉन्ग बूम देखने को मिला और वन ईयर में 288% का प्रॉफिट दिया है। तो इसलिए गाइस अगर आप इसमें एंट्री करना चाहते हैं तो वेट एंड वॉच कीजिए कि वो ओवर बाउट जोन जा चुका है, लगभग अराउंड अगर देखा जाए तो फिफ्टी टू वीक हाई के आसपास कंपनी के शेयर ट्रेड कर रही है, इसलिए थोड़ा वेट कीजिए। तो हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।